हम हाप पर बहुत जादा रिस्क में थे मेरा लगबग डेर साल जाएक ते मेरी डिग्री कम्प्लीट होने के लिए सारे बच्चे ही पनेशान हैं 50 एर, 6, 4th एर, 3rd एर, 2nd एर 50% से जादा बच्चे हाप पर लोन पर है तो पैरेंट्स के लिए भी बहुत बड़ा डिप्रेशन बन गया है तो इसलिए हम इसी डिमांड और एक रिक्विस्ट के साथ यहां पर इकटा हुए है थैंक यू मोदी जी लेकिन आगे का क्या फ्यूचर होगा कुछ इसी तरह के सवाल और धन्यवाद यूक्रेशन सा आए बच्चे कर रहे हैं लेकिन जो भविस्टे है उसको लेकर भी थोड़ा परेशान है कि आगे इनका भविस्टे कैसे रहने वाला है तमाम लोग हमर साथ जूर चुके हैं बात चीत करते हैं आप से जाना चाहिए कैसा आपका सफर रहा तो और आप यहां आकर क्या सोच रहे हैं कि आप पढ़ाई कैसे होने वाली है मेरा नाम मानवी भारगव मैं इवानो फ्रैंक्विस नेशनल मेडिकल यूनिवर्सिटी में फर्स्ट चियर की स्टूडेंट हूँ हम वहाँ पर बहुत जादा रिस्क में थे हम बहुत ही परिशानी जहलते हुए अपने उपर अपने वतन वापस लोटे हैं फर्स्ट अपॉल मुदी जी का बहुत जादा धन्यवाद सभी एक्जेक्यूटिव ओफीशिल जिन्होंने हमारी हेल्प की है फर्स अपॉल थैंक्स टू मीडिया अलसो दोस वह रेज़ आर वाइज इन इंडिया हम वहां से आ तो गए हैं मुदी जी ने हमारी जिंदगी तो बचा दिये आगे हमारे करियर का क्या होगा तो हम इसी रिक्वेस्ट के साथ यहां पर आएं बड़ा डिप्रेशन बन गया है तो इसलिए हम इसी डिमांड और एक रिक्वेस्ट के साथ यहां पर इखटा हुए है आपका क्या चल रहा था पढ़ाई का कौन सी एर मेरा फोर्थ यह चल रहा था मेरा नाम अंच भार को है मैं शामली यूपी से रहने वाला हूं और मैं युक्रेन में इवानो फ्रेंकिस में पढ़ाई कर रहा था मेरा लगबग डेड़ साल रहे थे मेरी डिग्री कंप्लीट होने के लिए पर ऐसी सिच्वेशन आगी अब यह नहीं पता कि हमारे फ्यूचर का क्या होगा जिस सिच्वेशन में से एक वार के जोन में से युद की कंट्री से हमें वहां से निकाला गया मिशन गंगा के तहट और हम शैकुसल अपने वतन वापिस लोटें तो एक सरकार से रिक्वेस् में हमें एड़्जस किया जाए कुछ ने कुछ हमारा सॉलीशन निकाला जाए आप बताईए आपका क्याना में डॉक्टर अजमी है किस तरह से बच्चे आपके पास आ रहे होंगे अभी सवाल पूछ रहे होंगे क्या कैसे इस्तिती है तेकि हमारी कंपनी का नाम यूरेश पूछ भूटर तक बच्चों को उने पहुचाया और बॉडर के बाद जो पॉलेंड वगरा बच्चे पहुचने के बाद मोधी जी ने बच्चों को अपने विद्देश पहुचाया है तो हम लोग उसके लिए थैंक्स मोधी जी का भी करते हैं और हम लोग अब जो है बच लेट हो रहे हैं सारे प्छे ही प्रेशान रहे हैं थे यह विद्जी प्रणियर सेकेंड यह तो और ज्याद़ा प्रशान है क्योंकि हम लोग के पास भी काफी कॉल सारी है पैरेंट्स की हम लोग को बहुत कुछ हैंडल करना पड़ रहे हैं आप से जानना चाहेंगे कौन सी यहार आपकी थी और आप क्या दिमाग में कि आने वाले समय कॉम्पिटिशन जाद हो जाएंगा इसी में आप लोग किस तरह स अपने बश्ते करेंगे सरेक्शुली मैं थर्ड यर के स्टुटन तुमेब भी वानों नाशनल युनिवर्स्टी में पढ़ता हूं मेरे नाम दिपांशु है सर मेजर कंसान यह है कि अभी यूक्रियन का इसे करने को बिलेंगे जब यूनिवर्स्टी नी ओन होगी महाब करेंगे का जो LIKE सरकार्फ हमारे उन्होंने यही र्रिक्वेस्ट रिप्रिया करके हमें यहीं कहीं पर possальных तॉच तो यहां घृ ही तो पूरा हो गया है लेकिन मिशन फ्यूचर पर ध्यान देना चाहिए दिल्ली से में जितेंद्र गोतम डियान पी इंडिया